Hey guys, I'm Sam back with a new video. Welcome to my channel Bulls Empire. तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे इंडेक्सेस के बारे में, एफ I D I का डाटा और एक स्टॉक के बारे में। तो गाइस ये nifty का डेली चार्ट लगा आपके सामने और ये nifty स्पॉट का चार्ट है, यानी कैश में जो nifty है। तो गाइस nifty ने नया हाई लगा दिया है और आज एक और नया हाई बनाया, बट उसके बाद अगर आप INTRADAY चार्ट देखेंगे तो क्लोजिंग के वक्त nifty में एक गिरावट आई जो अप्रॉक्सीमेटली सत्तर, सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट्स की गिरावट थी I guess. या अपने हाई से तकरीबन सिक्सटी पॉइंट डाउन nifty आई और ये PROFIT बुकिंग आनी गाइस तय है। जैसे जैसे nifty ऊपर जाएगी तो ये PROFIT बुकिंग आपको टाइम टाइम पे देखने को मिलेगी और ये अच्छी बात भी है कि जो स्टॉक्स हैं वो they are exchanging the hands, तो एक से दूसरे के पास, दूसरे से तीसरे के पास। तो गाइस अब कल के लिए nifty में क्या हो सकता है तो वो हम देखेंगे ऑप्शन चेन से। तो ये एक दिसंबर की एक्सपायरी वाला ऑप्शन चेन लगा हुआ है और अगर आप देखें तो अठारह छः सौ पे अच्छी खासी पुट राइटिंग है 82 लाख शेयर्स की, और यहाँ भी कुछ 80 लाख शेयर्स की कॉल राइटिंग थी जब मैंने सुबह देखा था, बट ये शॉर्ट कवरिंग हुई है। जब nifty ऊपर गई तो ये इसमें से अप्रॉक्सीमेटली 20-22 लाख शेयर्स की शॉर्ट कवरिंग आई है। तो मेजर कॉल राइटिंग अब अठारह सात सौ पे है, अठारह आठ सौ पे है। तो गाइज अठारह छः सौ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा और उससे भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो बनेगा वो अठारह पाँच सौ बनेगा, क्योंकि एक करोड़ की पुट राइटिंग है। तो गाइज अठारह छः सौ के आसपास आपको nifty मिले तो आप बाय कीजिए, बट ये सोच के चलिएगा कि अगर अठारह पाँच सौ तक nifty जाएगा मैं और बाय करूँगा, ठीक है गाइज। और अठारह सात सौ के आसपास PROFIT बुकिंग कीजिएगा, क्योंकि आज भी अठारह सात सौ के आसपास PROFIT बुकिंग इसीलिए आई क्योंकि वहाँ पे एक मेजर कॉल राइटिंग और वहाँ पुट राइटर्स की बिल्कुल सपोर्ट नहीं है अठारह सात सौ पे। अगर आप देखेंगे सिर्फ सत्रह लाख शेयर्स हैं, जबकि कॉल राइटिंग में सत्तर लाख शेयर्स हैं। तो पुट राइटर्स की तो कोई सपोर्ट वहाँ पे है ही नहीं आपको, इसलिए अठारह सात सौ जो है वो एक रेजिस्टेंस के तौर पे काम करेगा और अठारह पाँच सौ और से अठारह छः सौ ये nifty के लिए बाय जोन रहेगा सिर्फ आने वाले दो दिनों के लिए, क्योंकि एक्सपायरी के बाद फिर नया डाटा आएगा तो उसके अकॉर्डिंग देखेंगे कि क्या डाटा है और कैसे है। बाकी गाइस अब हम चलते हैं एफ आई के डाटा पे, तो let's see.
तो गाइस 1200 करोड़ के ऊपर की बाइंग है कैश में एफ की, वो पिछले चार दिनों से वो बाइंग ही कर रहे हैं। और डी आई की आज कुछ सात सौ, साढ़े सात सौ करोड़ की सेलिंग है और मुझे लगता है जो सेलिंग प्रेशर nifty में आया है वो डी आई की तरफ से ही आया होगा। तो गाइज इंडेक्स भी वो बाय करके लेके गए हैं, बट आज ज़्यादा बाय नहीं की उन्होंने, सिर्फ तीन सौ उनतालीस करोड़ की इंडेक्स बाय की है और हेज की होगी पोजीशन कि ऑप्शन उन्होंने सेल किया है या फिर ऑप्शन में PROFIT बुकिंग की होगी, क्योंकि वो पिछले कुछ दिनों से ऑप्शन बाय करते जा रहे थे। तो गाइज स्टॉक future में उनकी PROFIT बुकिंग ही चल रही है, क्योंकि वो पहले कॉन्टीन्यूसली स्टॉक future बाय करते आए हैं। तो, तो गाइज पॉजिटिव डाटा है एफ आई की तरफ से, क्योंकि इंडेक्स में भी बाइंग है और कैश में भी बाइंग है, और कैश में जो बाइंग की क्वांटिटी है, अमाउंट है, वो बढ़ती जा रही है। तो एफ आई का डाटा पॉजिटिव है। अब हम देखते हैं ग्लोबल इंडेक्सेस। तो गाइज क्रूड ऑयल जो है वो थोड़ा सा ऊपर आया है, रिकवर हुआ है आई वुड से। वो 80 डॉलर चला गया था और 80 डॉलर से अब 86, 85 हो गया है। और जो डॉलर इंडेक्स है तो उसमें भी थोड़ा आप देखेंगे रिकवरी है। नो गाइज एस जी एक्स nifty आपको इस टाइम पे 20 पॉइंट प्लस नज़र आ रही है और डॉ जोन जो है वो 47 पॉइंट प्लस आपको दिख रहा है। तो ग्लोबल मार्केट्स भी ठीक ठाक हैं, ऑलमोस्ट फ्लैट हैं और एस जी एक्स nifty भी आपको फ्लैट नज़र आ रही है। तो अभी तक के लिए जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ग्लोबली सब कुछ ठीक है और Brent crude and dollar index भी ठीक ठाक है। तो सब जगह पॉजिटिव साइंस हैं गाइस सो फार। अब हम आते हैं अपने स्टॉक पे। पहले तो गाइस मैं आपको बता दूं कि ए बी कैपिटल मैंने आपको कहा था कि इसको अपने वॉच लिस्ट में रखिए, ये ब्रेकआउट देगा और देखिए आज कितना अच्छा ब्रेकआउट दिया ए बी कैपिटल ने। आपको याद होगा मैंने आपको 137 पे कहा था कि गाइस ये लेवल था, हाँ, ये वाला क्लोजिंग थी उसकी 135 की, कि ये भी कैपिटल को चाहे आप यहाँ पे पोजीशन बनाइए चाहे 140 के ऊपर बनाइए, पर इसको वॉच लिस्ट में रखिए क्योंकि ये आपको एक अच्छी मूव देने वाला है। तो वो मूव आज आपको मिली भी। तो देखिए ये 135 से डेली चार्ट पे देखते हैं, तो 136 से 147 तक गया, तो अप्रॉक्सीमेटली 8-9% की मूव हुई, तो वो आपको मिल गई। अब आपने स्विंग ट्रेड आप करते हैं तो आप 5 से 10% के लिए करते हैं, तो वो मूव इसने आपको दे दी ऑलरेडी। बाकी ये मुझे, मैंने आपको कहा था कि 165 के टारगेट्स, मतलब मेरी कन्विक्शन ये कहती है, बट एनीवे अब हम चलते हैं अपने आज वाले स्टॉक पे। ये आपको कल को वॉच लिस्ट में रखना है। <coughs> सॉरी गाइस, स्टॉक का नाम है CCL products. तो गाइस इसको वीकली चार्ट पे देखेंगे, अब इसको मंथली चार्ट पे देखेंगे, आपको स्टोरी समझ में आ रही है ना। तो बेसिकली एक ब्रेकआउट है गाइस, या तो आप यहीं पे पोजीशन बना सकते हैं या फिर 545 के ऊपर सस्टेन करता है तो वहाँ पे पोजीशन बनाइए। स्टॉप loss टारगेट्स ये सब आपके ऊपर डिपेंड है, जैसे आपकी रिस्क एपेटाइट है उसके अकॉर्डिंग स्टॉप loss हो गया होगा, और जितना रिस्क आप ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप टारगेट रख सकते हैं। तो एग्जैक्ट लेवल्स आपने जानने हैं तो प्रीमियम मेंबरशिप लीजिए मेरी, बट मैं आपको सिर्फ स्टॉक शेयर कर रहा हूँ कि इसको वॉच लिस्ट में रखिए for the intraday and for the swing trade दोनों के लिए। तो दैट्स it गाइस, और I will see you with the next video and thanks for watching. Bye bye for now.